नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा अचूक उपाय लेकर आए हैं जिसको करने के बाद आपको पूरी जिंदगी में कभी भी हार्ट से जुड़ी कोई भी बीमारी नहीं होगी। दोस्तों हम अक्सर देखते हैं कि काम में हम ऐसे व्यस्त और मगन हो जाते हैं कि अपनी सेहत पर ध्यान नहीं दे पाते। किसी ने खूब कहा है कि पहले हम अधिकतम समय कमाने में गवा देते हैं और बाद में सेहत का ध्यान रखने के कारण होने वाली बीमारियों पर उसी कमाई को खर्च करते हैं, तो क्यों ना पहले ही अपनी सेहत का ध्यान रखा जाए। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दिल की बीमारी के बारे में बताएंगे। जो लोग रेगुलर सेहत चेकअप करवाते हैं उन्हें तो अपनी सेहत समस्याओं का पता चलता रहता है, पर जो लोग रेगुलर सेहत की जांच नहीं करवाते उन्हें पता ही नहीं चलता कि उन्हें सेहत की क्या समस्या है। ऐसे में परमात्मा न करे अगर किसी को हार्ट blockage या हार्ट की समस्या हो तो ये बहुत अधिक गंभीर समस्या होती है। अगर आपकी हार्ट में blockage हो रही है तो इसका अर्थ है कि आपके ब्लड में एसिडिटी बढ़ रही है। एसिडिटी दो प्रकार की होती है, एक पेट की एसिडिटी और दूसरी खून की एसिडिटी। जब पेट में एसिडिटी होती है तो हमें पेट में जलन, खट्टी डकारें होती हैं, और अगर हार्ट में एसिडिटी हो तो वो hyper-acidity बन जाती है। जब पेट की एसिडिटी बढ़ के ब्लड में चली जाती है तो वो hyper-acidity बन जाती है, और ब्लड में एसिडिटी होने के कारण वो दिल की नालियों में जम जाता है जिससे हार्ट blockage कहते हैं, और ब्लड फ्लो सही न होने के कारण हमें हार्ट अटैक आ जाता है और जिससे हमारी मौत तक भी हो सकती है। हार्ट की blockage हो, आप ऐसी चीजों का उपयोग करें जो क्षारीय हैं, जिससे ब्लड की अम्लता नेचुरल हो जाए, यानी ब्लड में एसिडिटी खत्म हो जाए। और जब ब्लड में एसिडिटी खत्म हो गई तो आपको कभी भी हार्ट अटैक नहीं आ सकता। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको उसके बारे में ही बताएंगे। तो आइए जानते हैं कि ऐसा कौन सा वो नुस्खा है जिसका प्रयोग करने से आपको जीवन में कभी भी हार्ट अटैक नहीं आएगा, और अगर आपके शरीर में कहीं भी ब्लड में blockage है तो वो भी सही हो जाएगी। दोस्तों सबसे ज्यादा क्षारीय चीज लौकी है। अगर आपके हार्ट में blockage है तो आप हर रोज सुबह खाली पेट एक गिलास loki ke juice पिएं, और क्षारीय इसको अधिक बनाने के लिए इसमें सात से दस पत्तियां तुलसी और पुदीना की डाल सकते हैं। लौकी का जूस निकालने से पहले ये जरूर चेक करें कि वो कड़वी न हो। कभी भी कड़वी लौकी का जूस नहीं पीना चाहिए। इस जूस में आप काला या सेंधा नमक जरूर डालें। याद रखें कि आपको सफेद नमक नहीं डालना है क्योंकि ये एसिडिटी को बढ़ाता है। इक्कीसवें दिन आपको फर्क महसूस होने लगेगा और दो से तीन महीनों में ही ब्लड की सारी blockage ठीक हो जाएंगी। दोस्तों यदि आप सेहतमंद हैं तब भी आपको इसका सेवन करना चाहिए। अगर आप जिंदगी भर हार्ट से जुड़ी सभी तरह की बीमारियों से बचा रहना चाहते हैं तो लौकी के मौसम में जब भी लौकी का मौसम आए तो सुबह लौकी का जूस जरूर पिएं, क्योंकि इससे आपको जीवन भर कभी भी किसी भी तरह की हार्ट से जुड़ी बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप भी इस नुस्खे को आजमाइए और हार्ट के सभी रोगों से छुटकारा पाइए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।